सुनाओ kellton tech solution limited अब देखिए 184.30 का प्राइस देखने को मिला है और Q1 है आज और नंबर आ चुके हैं आपके सामने। नंबर्स आपने पढ़ लिए होंगे, आपको अच्छे नहीं लग रहे होंगे, उम्मीद है क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर। बट यहाँ पर एक ट्विस्ट है, नंबर बहुत अच्छे आए। अगर आप फाइनेंशियल इंडिकेटर के हिसाब से देखेंगे तो बहुत कुछ आपको समझ में आएगा और चूक कर जाएँगे बहुत सारे लोग 99 परसेंट लोग चूक कर सकते हैं इसके रिजल्ट देखने में, क्योंकि रिजल्ट कुछ और तरीके से देखा जाता है, जैसे कि टी सी एस क्यों भागा, ये सारी चीज़ें ना जब आप देखेंगे ना तब आपको समझ में आएगा, वही चीज़ केल्टन में भी है। तो अब आपने रिजल्ट्स को देखिए, आपने किस तरीके से पढ़ा है और मैं किस तरीके से यहाँ पर देख रहा हूँ। तो यहाँ पर ना टोटल रेवेन्यू अगर आप देखेंगे तो 262.39 करोड़ पर निकल कर आई है, जो कि ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर बढ़कर आई है। कितना बढ़कर आई है? ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट यहाँ पर जो है ना आठ से दस परसेंट के अराउंड यहाँ पर जो है ना उछाल है टोटल रेवेन्यू में। ठीक है भैया, यहाँ पर और आगे बढ़ते हैं तो एक्सपेंसेस है यहाँ पर जो है देखने को मिलते हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स आपका जो है twenty three point thirty six crore रुपए का देखने को मिलता है, यानी कि इनलाइन है पिछले क्वार्टर के comparison. Year on year basis पर अच्छे हैं, 19.55 करोड़ के अराउंड यहाँ पर जो है देखने को मिलता था, जो कि 23.36 करोड़ के अराउंड देखने को मिल रहा है। ये आपका प्रॉफिट बिफोर टैक्स देखने को मिल रहा है। ठीक है भैया, यहाँ पर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो है उसमें क्या देखने को मिल रहा है, 19.94 करोड़, सॉरी 19.94 करोड़ रुपए का यहाँ पर जो है आपको देखने को मिलता है। और वहीं आपको देखने को मिलता है 23.93 करोड़ रुपए का पिछले क्वार्टर में, जो कि इस क्वार्टर में 19.94 करोड़ का निकल कर आया है। तो पिछले quarter quarter on quarter basis पर अच्छे नहीं है। पिछले क्वार्टर में क्या था, टैक्स का थोड़ा सा रिलीफ था, जिसकी वजह से आपको जो है ना आ, आ, पिछले क्वार्टर में ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिला। अदरवाइज टैक्स का रिलीफ ना होता तो ये क्वार्टर और पिछला क्वार्टर सेम सेम, दोनों भैया सेम सेम जैसा यहाँ पर देखने को मिलता। But year on year basis पर यहाँ पर चेंज है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर क्या चेंज है, 15.41 करोड़ का हमें देखने को मिल रहा था नेट प्रॉफिट, जो कि यहाँ पर जो है ना बढ़कर 19.94 करोड़ रुपए आ चुका है। अगर ये मार्केट जो है ना ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखती है तो तो भैया स्टॉक जो है रुकेगा नहीं, ठीक है ना। और अगर यहाँ पर क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर देखती है तो यहाँ पर जो है ना आपका घटेगा स्टॉक। बट यहीं पर एक ट्विस्ट है, वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर ईपीएस घट गया है पिछले quarter comparison, but year on year basis पर अच्छा है। 1.54 का ईपीएस यहाँ पर 2.05 निकल के आया है और यहाँ पर क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर 2.50 से घटकर 2.05 यानी कि 0.45 का गोता खा गया है, ठीक है। यानी कि जो हम एलआईसी का एक अनुमान लगा रहे थे या मार्केट यहाँ पर जिस तरीके से स्टॉक दौड़ रहा था, वो एक समझ में आ गया कि सीधी सी बात है, मार्केट आपको रीज़न नहीं बताएगा, आपको समझना पड़ता। तो मुझे तो एलआईसी का रीज़न समझ में आ रहा था कि एलआईसी की डील कहीं ना कहीं इस क्वार्टर में मजा ला सकती है नंबर्स में, बट एलआईसी का कुछ रब ऑफ इफेक्ट देखने को नहीं मिला। अच्छा है यहाँ पर जो है ना, अगर एलआईसी डील को समझना है तो वो क्वार्टर दर क्वार्टर बेसिस पर ही समझ में आएगी, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर समझ नहीं आएगी, क्योंकि आपका करंट का यहाँ पर जो है ना डील है तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन इस क्वार्टर में ही कर पाएंगे। और एलआईसी की डील को है एक लंबा टाइम हो चुका है, लमसम लमसम तीन चार महीने हो चुके हैं, चार पाँच महीने, सो दैट ये है। तो कुछ असर अभी एलआईसी की डील का आया नहीं, ये अपने को एक बात समझ में आ रही है। यानी कि एलआईसी का जो एक बात थी वो कहीं ना कहीं फ्लॉप होती हुई दिख रही है। स्टॉक भागा होगा कहीं ना कहीं वैल्यूएशन के कंपैरिजन पर, वैल्यूएशन सस्ती थी तो कहीं ना कहीं हो सकता है स्टॉक दौड़ गया हो, बट मुझे अभी भी लगता है कि एलआईसी का फैक्टर एक था उसके अंदर, तभी ये स्टॉक दौड़ा है, अदरवाइज इतना नहीं दौड़ता इतना यार। आज की डेट में भी अपर सर्किट हिट कर गया, तो कहीं ना कहीं कुछ तो बात यहाँ पर जो है एक्सपेक्ट कर रहा था, मार्केट नहीं मिली। बट ये नंबर्स को थोड़ा सा चेंज करके पढ़ना पड़ेगा। क्या कैसे पढ़ें, सारी बात एक चीज़ पर आकर रुकती है, अर्निंग पर शेयर। क्या आपका अर्निंग पर शेयर बढ़ रहा है? आपको इस क्वार्टर में तो डाउन देखने को मिला है, राइट, बट ओवरऑल यहाँ पर ना आपका अर्निंग पर शेयर कैसा है, मुझे इस क्वार्टर का पता है सिक्स पॉइंट सिक्सटी का, बट यहाँ पर जो है ना इस क्वार्टर का कितना है, तो मैं यहाँ पर ना जो करंट क्वार्टर है उसको मैं जोड़ूंगा और एक क्वार्टर का घटाऊंगा, ठीक है। और ये जो 6.60 का मुझे देखने को मिलता है वो यहाँ पर निकल कर इस क्वार्टर के बाद 2.05 को जो मैं लेटेस्ट क्वार्टर को जोड़ता हूँ पिछले तीन क्वार्टर से, तो 7.06 का मुझे ईपीएस देखने को मिलता है। 7.06 का ईपीएस, 7.06 का ईपीएस। यही बात सब कुछ यहाँ पर जो है ना आ, सब कुछ समेट जाती। आपका ओवरऑल अर्निंग पर शेयर बढ़ा है, ठीक है। ये क्या कहता है? ये कहता है कि बॉस आपका जो नेगेटिव ग्रोथ है उसकी कोई बात नहीं है। अगर ये जो ओवरऑल ईपीएस था इस क्वार्टर से पहले, अगर उसमें कोई गिरावट आती तब आप कहते कि यार बहुत दिक्कत हो गई, दिक्कत हो गई भैया, ठीक है ना। तो अगर कल कोई गिरावट मिली भी तो मुझे ऐसा लगता है पॉसिबल है कि कल ये रिकवर कर जाए, ठीक है ना। बट ये पॉसिबिलिटी है, ये होगा या नहीं होगा वो मार्केट में समझेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं मायूसी तो आएगी। अगर क्वार्टर दर क्वार्टर मार्केट ने देखा तो मायूसी आएगी, बट ओवरऑल जो ईपीएस आपका बढ़ा है वो मुझे लगता है कि वो सारी की सारी मायूसी जो है ना वो डाइजेस्ट करेगा और स्टॉक जो है वो हायर साइड ही कहीं ना कहीं ट्रेड करना चाहिए। मुझे एक ऐसा एक्सपेक्टेशन लग रहा है। जो पी रेशो यहाँ पर बना है आपका two twenty seven point seventy two था, ये आपका जो है सेवन पॉइंट जीरो सिक्स का ईपीएस है और पी रेशो इस हिसाब से ट्वेंटी फाइव पॉइंट सेवेंटी सेवन, यानी कि मोटा मोटा मुझे लग रहा है कि करंट भाव से बारह रुपये स्टॉक में और तेजी देखने को मिल सकती है, इससे ज़्यादा नहीं, यानी कि दो सौ रुपये तक यहाँ पर पॉसिबिलिटी है स्टॉक टच कर जाए। अब आज करे कल करे इससे मतलब नहीं है, बट ये कर सकता है। तो आप पूछेंगे क्या ये काम करता है? भाई अभी तक तो काम करता है, ठीक है ना। अब केल्टन के सिनेरियो में क्या होगा ये तो कल देखना पड़ेगा। अब मैंने तो एक अनुमान लगा कि चल रहा हूँ, बट हाँ मेरे अनुमान से कोई ट्रेड मत लीजिएगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है ना।
ये ध्यान रखना है, ये ध्यान रखना है, इसको इग्नोर नहीं करना है, कोई ट्रेडिंग मत करिएगा इस अनुमान से। यहाँ पर है जीएमआर इंफ्रा में मैं ये कर चुका हूँ, उसको मैंने तीस रुपये पर एनालाइज किया था कुछ इसी तरीके से। ओवरऑल ईपीएस बढ़ता, नीचे खुला था भाई साहब, ऊपर बंद हुआ, उसके बाद फिर नहीं रुका, फिर नहीं रुका वो। तो ये चीज़ देखने को मिलती। बट केल्टन में ना जगह भी नहीं है। आरएसआई अगर आप देखोगे कहाँ 83.47 पर आपको आरएसआई देखने को मिल रहा है, ये 12 जुलाई के हिसाब से, ठीक है ना। आज कितनी तारीख है? 15 तारीख। ये ईपी जो आरएसआई है ना वो आज बढ़ गया है, आज 20 परसेंट की तेजी है। तो आप समझ सकते हैं कि कहाँ पर पहुंच चुका है आपका आरएसआई। तो गिरावट तो आनी थी क्योंकि स्टॉक ओवर बाउट पर है। एंड लास्ट मेरे को यहाँ पर जो है ना अगर कोई गिरावट मिलती है और वो 131.70 और 128 के अराउंड आता है, ठीक है ना, 07, तो फिर ये एक बाई की जगह कहीं ना कहीं मुझे लगती है, क्योंकि यहाँ पर ना अगर आप देखेंगे तो ये मार्च का हाई था, इसको क्रॉस किया, यानी कि रेजिस्टेंस को जो है ना वो क्रॉस किया है। कोई हाई बनता है तो एक तरीके से हमारे लिए नेक्स्ट टाइम वो रेजिस्टेंस का ही फेस करता है, तो वो स्टॉक ने क्रॉस किया है अच्छे तरीके से। सो दैट कहीं ना कहीं अगर ऊपर से गिरे गिरेगा भी ना तो ये एक सपोर्टिंग लेवल की तरह काम आ सकता है, सपोर्टिंग रेंज की तरह। आ, बाकी मूविंग एवरेज कहाँ पर है? मूविंग एवरेज भैया सौ रुपये पर है, ये एक दिक्कत की बात है, मूविंग एवरेज सौ रुपये पर है। बट कल देखते हैं सिनेरियो बड़ा ही एक ना इंटरेस्टिंग होगा केल्टन के अंदर कि अगर ये डाउन साइड ओपन भी होगा ना तब भी यहाँ पर जो ओवरऑल ईपीएस जो इंक्रीज हुआ है, जिस तरीके से टीसीएस में देखेंगे, जिस तरीके से मैं हर चीज़ में देखता हूँ, तो उसमें ना कामयाबी हासिल हुई है। क्या केल्टन में भी ये होने वाला है? कल ये काफ़ी वेट एंड वॉच वाला है, कल काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है केल्टन को देखना, ये तो बात पक्की है। बट हाँ, बाई मत करिए हाई पर, ये आप नई खरीदारी मत करिएगा, क्योंकि आरएसआई भी ओवर अबाउट है और आप खुद भी यहाँ पर समझ सकते हैं ओवर अबाउट है तो ज़्यादा चलने का इसमें है नहीं, और नंबर्स भी कोई ऐसे फैंटास्टिक नहीं है, ठीक है ना। तो ये एक बात, सौ रुपये से ऊपर रहना चाहिए स्टॉक, ये तो समझ में आता है, बट इधर की तरफ खरीदना यार ये एक जोक की तरह है। बट एलआईसी का इंतज़ार है, जो एलआईसी यहाँ पर जो है ना इन्होंने डील हासिल करी है, वो उससे क्या इंपैक्ट पड़ रहा है वो ज़्यादा जानना है। देखते हैं यहाँ पर क्या रहता है कल के दिन। सो उम्मीद है काफ़ी कुछ आपको समझ में आया हो। एक बार निवेश से पहले या बेचने से पहले अपने ब्रोकर एडवाइस से जरूर सलाह लीजिए, या खुद की स्टडी करिएगा, उससे बेहतर कुछ भी नहीं। खुद की स्टडी करने के बाद ही कुछ करिएगा। मेरी बात ज़्यादातर यहाँ पर जो है ना जो ईपीएस वाली है उसको थोड़ा सा ट्रेडिंग से दूर रखिएगा। तो आप दीजिए मुझे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवाद दोस्तों।